1718 नए Covid Cases आज जम्मू कश्मीर में रिकॉर्ड करे गए हैं, जिसमें से 585 जम्मू डिवीज़न से रिकॉर्ड करे गए और 1133 जो केसेस हैं वो कश्मीर डिवीज़न से आए। अगर मैं डेथ्स की बात करूं तो आज 24 COVID-19 के कारण लोगों की जान गई है जम्मू कश्मीर में। जम्मू डिवीज़न के लिए थोड़ी सी राहत भरी बात है क्योंकि आज जो है केवल सात लोगों की जान गई है। सात लोगों की जान जाना भी एक बुरी खबर है, लेकिन देखता देखना ये हो रहा है कि कुछ दिनों से जो नंबर है वो शायद कहीं ना कहीं एक दो नंबर घट रहा है। और कश्मीर डिवीज़न की अगर मैं बात करूँ तो सत्रह लोगों की जान आज COVID-19 के कारण गई है। अगर मैं अस्पतालों की बात करूं जहां से इन लोगों की जान गई है, एक एक व्यक्ति की जान आज जीएमसी जम्मू में गई, दो लोगों की जान जीएमसी रजौरी में गई, तीन लोगों की COVID-19 के कारण मृत्यु जीएमसी कठुआ में हुई, एक व्यक्ति की मौत एमएच सतवारी जम्मू में हुई, दो लोगों की जान जो है वो घरी में गई COVID-19 के कारण, उसके बाद उन्हें अस्पताल लाया गया। तीन लोगों की मौत एसएमएचएस श्रीनगर में हुई, एक व्यक्ति की मौत स्किम्स जेवीसी बेमीना में हुई, एक व्यक्ति की मौत स्किम्स सौरा में हुई, एक व्यक्ति की जान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बांडीपुरा में गई, एक व्यक्ति की मौत सीडी हॉस्पिटल श्रीनगर गई, एक व्यक्ति की मौत गवर्नमेंट जीबी पंत हॉस्पिटल श्रीनगर में गई, एक व्यक्ति की मौत सीएचसी कुपवाड़ा में हुई, चार लोगों की मौत जीएमसी अनंतनाग में हुई, एक व्यक्ति की मौत जीएमसी बारामूला में हुई, एक व्यक्ति की मौत डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कुलगाम में हुई। अगर इसी के साथ उन लोगों की बात करें जिनकी आज मौत हुई है तो श्रीनगर में जिन लोगों की मौत हुई उसमें एक सेवेंटी फाइव वर्षीय महिला थी जो बटमालू की रहने वाली थी, एसएमएचएस हॉस्पिटल में ये एडमिट थी, एक ही दिन हुआ था इन्हें एडमिट हुए और उसके बाद COVID-19 के कारण इनकी मृत्यु हो गई। एक सत्तर वर्षीय पुरुष थे जकूरा श्रीनगर के रहने वाले, आठ दिन से ये अस्पताल में एडमिट थे लेकिन इनकी भी COVID-19 के कारण आज मृत्यु हो गई। एक अस्सी वर्षीय पुरुष थे पदा पदशाही बाग श्रीनगर के रहने वाले, ये भी एसएमएचएस हॉस्पिटल में एडमिट थे, COVID-19 के कारण इनकी भी मृत्यु हो गई। एक पचहत्तर वर्षीय पुरुष थे ब्रनवार बडगाम के रहने वाले, हॉस्पिटल में एसएमएचएस हॉस्पिटल में ये एडमिट थे, इनकी भी COVID-19 के कारण मृत्यु हो गई। एक सत्तर वर्षीय पुरुष थे कुन कुन के रहने वाले, जीएमसी अनंतनाग में ये एडमिट थे, एक हफ्ते एडमिट रहने के बाद COVID-19 की लड़ाई नहीं जीत पाए और इनकी भी COVID-19 के कारण मृत्यु हो गई। एक सत्तर वर्षीय पुरुष, एक सत्तर वर्षीय महिला थी थमूना पुलवामा की रहने वाली, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुलवामा में ये एडमिट थी लेकिन इनकी भी COVID-19 के कारण मृत्यु हो गई। और जिन लोगों की जान जम्मू डिवीज़न से गई है उसमें से एक पचास वर्षीय पुरुष हैं रैपर सतवारी के, और उसमें जीएमसी जम्मू में ये एडमिट थे, इनकी मृत्यु वहीं हुई। एक सिक्सटी एट वर्षीय महिला है रजौरी की रहने वाली, जीएमसी रजौरी में ये एडमिट थी, इनकी मृत्यु भी Covid-19 के कारण हुई। एक सत्तर वर्षीय महिला हैं थाना मंडी की रहने वाली, ये भी जीएमसी रजौरी में ही एडमिट थी, इनकी मृत्यु भी Covid-19 के कारण हुई। और एक सेवेंटी सिक्स वर्षीय पुरुष हैं, ये जम्मू के ही रहने वाले हैं, एसएमवीडी नारायणा हॉस्पिटल में ये एडमिट थे, इनकी मृत्यु भी Covid-19 के कारण हुई। और अगर आज अगर डिस्ट्रिक्ट वाइज डिस्ट्रीब्यूशन करें हम केसेस का, जो आज नए केसेस आए हैं, तो श्रीनगर से कुल तीन सौ बीस नए केसेस आए हैं Covid-19 के, बारामूला से एक सौ दो नए केसेस आए हैं, बड़गाम से वन थर्टी सेवन नए केसेस आए हैं, पुलवामा से वन फिफ्टी एट नए केसेस आए हैं, कुपवाड़ा से नब्बे नए केसेस आए हैं, अनंतनाग से एक सौ तीन नए केसेस आए हैं, बांडीपुरा से सिक्सटी टू नए केसेस आए हैं, गांदरबल से फिफ्टी थ्री नए केसेस आए हैं, कुलगाम से इक्यासी नए केसेस आए हैं, शोपियां से सत्ताईस नए केसेस आए हैं। और इसी के साथ कश्मीर डिवीज़न में आज ग्यारह सौ तैंतीस नए केसेस आए हैं, जिसमें से दस लोग जो हैं वो ट्रैवलर्स थे और बाकी सारे लोकलर्स लो, वहीं के रहने वाले थे। अगर जम्मू डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो आज नए केसेस जो जम्मू डिस्ट्रिक्ट से आए हैं वो वन सिक्सटी नाइन हैं, उधमपुर से सत्तावन नए केसेस आए हैं, रजौरी से पचहत्तर नए केसेस आए हैं, डोडा से बावन नए केसेस आए हैं, कठुआ से पच्चीस नए केसेस आए हैं, सांबा से इकतालीस नए केसेस आए हैं, किश्तवाड़ से तैंतीस नए केसेस आए हैं, पुंछ से बासठ नए केसेस आए हैं, रामबन की अगर मैं बात करूं तो वहाँ से उनचास नए केसेस आए हैं, रियासी में आज बाईस नए Covid Cases आए हैं। इसमें से तेरह जो हैं वो लो वो ट्रैवलर्स हैं और बाकी के पाँच सौ बहत्तर जो नंबर है वो लोकलर्स का ही है। इसी के साथ अगर मैं रिकवरी की बात करूं तो जम्मू कश्मीर में दो लाख fifty eight thousand five hundred thirty six total जो लोग हैं, जब से कोविड की वेव शुरू हुई है तब से अभी तक टोटल इतने लोगों ने रिकवर किया है। और आज के ही दिन में three thousand three hundred ninety one नए लोगों ने रिकवर किया है Covid-19 से, जिसमें से वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड twenty seven जो हैं वो जम्मू डिवीज़न से हैं और टू थाउजेंड सिक्सटी फोर जो हैं वो कश्मीर डिवीज़न से हैं। यानी कि अगर आप देखें तो जितने इन्फेक्शंस आए हैं उससे नियरली डबल जो है वो ज़्यादा recoveries हो रही हैं। यानी कि रिकवरी का जो रेट है वो जम्मू कश्मीर में अभी तक ये देखा जा रहा है कि बेहतर हो रहा है और जो मौत है वो भी लोगों की कम हो रही है। लेकिन इसको हम बिल्कुल लाइटली नहीं लिया जा सकता अभी भी, क्योंकि कोविड जो है वो अभी भी बरकरार है। जो लोग अपने घरों से अपनों को खो रहे हैं वो भी अभी चल रहा है। लोगों के परिजन अभी अस्पतालों में एडमिट हैं, लोग ऑक्सीजन मास्क, वेंटिलेटर्स और बाईपैप को अभी भी मार्केट्स में तलाश रहे हैं। इसी के साथ साथ आज ये भी देखा गया कि जम्मू कश्मीर में आज पहला दिन था जब शराब की दुकानें जो हैं एक महीने, लगभग एक महीने के लॉकडाउन के, लंबे लॉकडाउन के बाद खोली गई और उतनी ही लंबी लाइनें देखी जा रही थी इन दुकानों के बाहर। लोग जितनी भी दुकानें जम्मू कश्मीर में जहाँ जहाँ भी हैं, पूरी हर जगह पे लोग पूरी पूरी लंबी लाइनों में लगे हैं। मास्क प्रॉपरली नहीं पहने हैं, या तो कपड़े के मास्क पहने हैं या मास्क जो है वो नाक से नीचे है। लोगों का इस उस समय ये भूल चुके थे लोग कि कोविड जैसी एक भयंकर बीमारी हमारे बीच में है, कोविड जैसी एक भयंकर बीमारी चल रही है जिसके कारण लोगों ने अपने परिजनों को खो दिया है। लोग उस समय इस चीज़ के ध्यान दे रहे थे कि हमें किसी तरह से आज जो है वो शराब मिल जाए, जबकि ये ऑर्डर है कि हफ्ते में तीन दिन जो है वो शराब की दुकानें खुलेंगी। इसी के साथ साथ रेड क्रॉस के जो वॉलंटियर्स थे वो भी मार्केट में देखे गए। उन लोगों ने, उन वॉलंटियर्स ने मार्केट में जाके विज़िट करके लोगों को स्पेसिफिकली ये अवेयर किया कि किस तरह की बीमारी यहाँ चल रही है और प्रॉपर मास्किंग वो किस तरह से करें। लोगों से यही उम्मीद है कि शराब की दुकानें फिर भी खुलेंगी, शराब आप फिर भी पी सकते हैं, लेकिन सबसे पहले जो आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए वो आपकी और आपके परिजनों की हेल्थ होनी चाहिए। आप बचे रहेंगे, आप ज़िंदा रहेंगे, तभी आप बाकी लड़ाइयों से लड़ेंगे, तभी ज़िंदगी के बाकी मज़े भी उठाएंगे। तो इसीलिए मार्केट जाने से पहले या इस तरह के कोई भी क्राउडेड एरिया से जाने से पहले खुद ये इंश्योर करें कि आप एक ऐसी जगह पे खड़े हैं जहां सोशल डिस्टेंसिंग को पूरा पालन किया जा रहा है, नहीं तो आपने मास्किंग जो है वो प्रॉपरली की हो। और अगर आपको कहीं भी लग रहा है कि क्राउडेड एरिया है, वहाँ से निकल जाइए और लोगों को भी अवेयर करिए अपने साथ जो है कि इस तरह की जगहों को जाने से अवॉइड करें।